नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूटूप चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9, 10 और 11 जनवरी तूला रासी के महारासी फलके बारी में दोस्तों भगवान भोलेनात का फैसला आ चुका है आने वाले तीन दिनों के अंदर आप से विकर जीवन बदल जाएगा जिहां दोस्तों आप भी कहेंगे कि हे महादेब आपने इतनी बड़ी खुसकबरी हमको दे दी जिहां दोस्तों जलसल दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें की सब कुछ गरहों का खेल है सब कुछ कर्मों का खेल है दोस्तों जैसा जिसने कर्म किया है भगवान उसको वेसा ही परनाम देते है जिहां दोस्तों और आपके अच्छे कर्म और आपके अच्छे पुर कुछ समय से आप सभी के जीवन काल में एसा समस्या एसे आर्थिक तंगिया चल रही है जिनसे आप बहुती परेशान हो चुके हैं लेकिन दोस्तों वो कहते हैं कि अच्छे कर्म करो और फल की चिंता मत करो क्योंकि दोस्तों फल तो श्वयम भगवान भोलेनाद देते हैं जह आप सभी के जीवन काल में जो जो खुशकबरियां भगवान भोलेनाद आपको देने वाले हैं दोस्तों सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे जहां दोस्तों आगे इस वीडियो में हम आपको वश्रभी खुशकबरियों के बारे में बताएंगे कि आने वाले तीन दि पर तेक छेतर में क्या-क्या बदलाब करने वाले हैं साथी बात करने कि आने वाले तीन दिनों के अंदर आपको कौनशी महत्वपुन शाबधानिया रखनी चाहिए जिसे दोस्तों अब अपने जीवन काल को और भी जादा बहतर बना सकी तो दोस्तों आज का यह वीडियो गरह गोचर पर निर्मित पुर्णता आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा लाप्रत होंगे इन्हें बिल्कुल ही मिस करने की गलती ना करें और अच्छे इंसान की तरह वीडियो को अंतर तक देखिएगा दोस्तों यकीन मानिये कि आपका जीवन बदल जाएगा इस वा की फिक्र मैं करूंगा क्योंकि तुम्हारा कर्म जेसा होगा तुम्हारा साथ भी वेसा होगा जिहां दोस्तों दोस्तों इतियास गवा है कि भोलेनात अपने भक्तों को कभी भी निरास नहीं करती जो भी उनके दरवार पर जाते हैं तो उनका मनुकामना श्रम भगवान भ चुरुआत करते हैं भगवान स्रीक्रिष्ण के एक बहुती अच्छे ज्यान से दोस्तों भगवान स्रीक्रिष्ण जी कहते हैं कि कुछ लोगों को छोड़ना इसलिए जरूरी हो जाता है कि अगर हम उन्हें ना छोड़ेंगे तो वह हमें कहीं का नहीं छोड़ेगा जहां द सफलता भी मिली है तो उन सफलताओं पर कभी भी घमट मत करना क्यूंकि घमण भगवान का आहर होता है जिहां दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आपने रूप और रुपे का कभी भी घमड नहीं करना चाहिए क्योंकि दोस्तों मौर को उनके पंखों का बोज ही उचा उड़ने नहीं देता है जिहां दोस्तों तो दोस्तों यहाँ बात अगर आपको अच्छी लगी हो सटिक लगी हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें और इनके लिए कमेंड बॉक्स में लिख दें जैश्री कृष्ण, राधे राधी और दोस्तों इस चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें साथी बेल आइकन को प्रेश करके औल पर स्लेट कर लें तो अज दोस्तों बात करते हैं कि यह तीन दिनों के शमय अबदी में भगवान भोलेनात के आसिम आसिरवात से आपके नसीब में क्या-क्या लिखा है आपके घर के माह में दिक काम भी बन शकता है कई भी निवेश करने के लिए समय बहुती अनुकुल है निकट भविस में फायदा होगा तारमी गति विदियों में भी आस्था बढ़ेगी ताथी सथ अपनी योजना को क्रियावेंद करने का उचित समय है अपनी योगता को पहचाने आज लाबदायक साबित होंगे पर 30-30 लोगों से मुलाकात लाबदायक और समान चनक रहेगी तह आपका व्यक्तित में भी निखार आएगा गर के रखराखाव समन्दी वस्तों की शोपिंग भी होगी दोस्तों आपका ग्रह गोचर बहुती अनकुल बना हुआ है सिर्फ उचि भरी परस्तियां बन रही है युआंको भवी शमन्दी फेशले लेने के लिए उनके अंदर हिमत आएगी और पटी समन्दी को रुका हुआ काम बन चाने से शुकुन और रहत मिलेगी परिवार के साथ धार्मी गात्रा शमन्दी प्रोग्राम भी बन शकता है इनके साथ जय से समन्दम में भी खाटास आएगी समझदारी और सांती से काम लें ध्यान रखें कि कोई वीती हुई नकार्तम बात आपका आज भी खराब कर सकता है इसलिए वर्तमान गत्य विधियों पर हिध्यान दें तक खुद को व्यस्त रखें विध्यार्थियों को अपनी पढ अफसर बन रही हैं कुछ अध्यकारियों के साथ समन्दम में मधूर्ता बना कर रखें अपने व्यक्तिकत गतवीदियां किसी के समख्ज भी जाहिर न करें आपके लिए कोई परेशानी खड़ी कर सकती है परिवार के किसी सदेश के नकारतों वहवार से तनाव रहेगा और शमे अपने काम के पर्ती और अधिक मनन चिंतन करने की जरत है दोस्तों इन तीन दिनों का शमे आपके लिए बहुती साकरतमक रहेगा ता आप खुद को उर्जवान महसूष करेंगे गर में कोई मांगली कारे समिन्दी योजना बनेगी ता परिवार और समाजी गतिवीद अपने काम करने का तरीका किसी को शेयर न करें दोस्ता आपके लव लैप के बारे में बात करें तो घर परिवार में शुकुन भरा वातारवन रहेगा पती पतने के बीच रोमांटिक समन्द बने रहेंगे जीवन साथी दिता परिवार जनों का आपके पूर्ण शहयोग र किसे सुरूप से सजग रहें अपने खान पान और दिन चार्या की परती लाप परवाही बेलकुल न करें और सकारत्मां दिश्टिकोन बना कर रखें चलिस्तो बात क्रताब के उपाय के बारे में दोस्तों या जो उपाय हम आप सभी को बताने वाले हैं या लगातार चार स शौमार को कर लेंगे तो दोस्तों आपके घर में धन धान की कभी कमी नहीं होगी शौमार के दिन भगवान शिप के मंदिर में जाकर दूद मिस्तिरित चल भगवान भोलेनात की सीवलिंग पर अरपन करें तथा अभिमांत्रित रुखद्राश की माला से ओम शुमेशराय नमाका 108 बाट जाप करें अर्थात एक माला करें और दोस्तों उस दिन पांच पत्ते वाले वेलपत्र शिवलिंग पर चड़ाएं इससे दोस्तों आपके घर में धन धान की कभी कमी नहीं होगी दोस्तों आपका भागे साली रंग और भागे साली अंक क्या है दोस्तों आपका भागे साली रंग नीला है और भागे साली अंक छे है दोस्तो भगवान महाकाल का अशिरवात आपसे भी को प्राप्त हो सच्ची दिलशे कमेंड बॉक्स में जै महाकाल जरूर लिखें और वीडियो को लाइक सेर जरूर करें धन्यवार